नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप स्वागत आपका एक और नए वीडियो में दोस्तों आप भी यदि घर पर मेथी उगाना चाते हैं तो कुछ इस तरीके से उगाईए सबसे पहले आप मेथी के बीज को पानी में रात बर के लिए भिगो कर रखिए मैंने ये जो बीज है मेथी का कल रात को भिगो दिया था और अभी जो है सुबह मैं इसे लगाऊंगा मेथी का बीज दोस्तों पानी में भिगोने से होता क्या है बीज जो है फूल जाता है और ऐसा करने से बीज जल्दी अंकृत हो जाता है और अंकृत होकर मिट्टी से बाहर निकलाता है तो आप यदि दोस्तों बीज को चाहते हैं कि वह जल्दी होगे मेथी का तो आप जो उसे भीगो कर रात पर के लिए रख दीजिए और फिर सुबा को जो है उसको मिट्टी में बीज दीजिए और दोस्तों बोरी में मेथी को उगाने का जो नया तरीका है वो आप देखकर समझ ही गए होंगे कि इस तरह से हम यदि बोरी को काट कर जो है मेथी बीजेंगे तो जादा मात्रा में हम जो मेथी हार्वेस्ट कर पाएंगे लेकिन अगर हम सीधे ही बोरी में जो है फोल्ड करके अगर लगाते हैं तो उस कंडिशन में हमें जो थोड़ी मात्रा में मेथी हार्वेस्ट करने को मिलती है तो मैंने इस बोरी का जो खुला मूधा उसको बंद करके उपर से जो है इस तरह से बोरी को काट कर उसमें मिट्टी भर दी है तीन से चार इंच की गहराई तक मिट्टी जो है तो इतनी गहराई काफी रहती है मेथी उगाने के लिए तो हमने यहाँ पर इस तरह से बोरी को त्यार किया है और जो मिट्टी मैंने यूज की है दोस्तो वो जरूरी नहीं है कि आप भी सेम मिट्टी बनाएं आप चाहो तो सिर्फ और सिर्फ नॉर्मल गार्डन सोयल में भी लगा सकते हैं मेथी दोस्तो हर तरह की मिट्टी में असानी से उग जाती है फिर आप सिर्फ और सिर्फ सेंड में लगाना चाहते है तो उसमें भी जो है वह उग जाएगी हो जाएगी वैसे मैंने जो है दोस्तो गार्डन सोयल सेंड और वर्मी कमपोस्त तीनों को बराबर मातरा में एड किया है और 10% जो अलग से जो राइस हसक रहता है जो धान का चिलका रहता है वह मैंने एड किया है तो मैंने इस तरह की मिट्टी बनाई है तो दोस्तों इस तरह से हम मिट्टी त्यार करके जो मेथी के बीज हैं जो हमने रात बर बिगो कर रखे हैं उन्हें जो इस तरह से मिट्टी के उपर स्प्रिंकल कर देंगे बिखेर देंगे और मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहूँगा अगर आपके हाँ पर सर्दी जादा है टमप्रेचर जो है 10 से नीचे है 15 से नीचे है तो मेथी का बीज हो या धनिया का बीज हो या पालक का बीज हो कोई भी बीज हो किसी भी वेजिटेवल का है फ्लावर प्लांट का उस बीज जल्दी नहीं उखना है टमप्रेचर डाउन होने की स्तिती में बीज देरी से अंकृत होता है और दोस्तो वैसे मेथी का बीज तीसे चौते दिन बड़ी ही असानी से उखकर बाहर निकल आता है बट अगर टमप्रेचर डाउन सर्दी जादा है तो मान लीजे 7 से 10 दिन भी मेथी उखने में ले सकती है मैं यहाँ पर आपको जो हूँ सिर्फ यह बता रहा हो के मेथी का बीज हो है फिर कोई बीज हो टमप्रेचर डाउन होने के स्थिती में देरी से ही उखता है लेकिन अगर हम बीज से उपर के temperature में कोई भी बीज डालते हैं तो वो जो है कम से कम समय में उकर बाहर निकलाता है इसके बाद दोस्तों हम मिट्टी की एक पतली सी लेयर से सबी के सबी मेथी के बीज को जो है cover कर देंगे और भरपूर सर्दियों के दिन में आप चाहो तो full sunlight में भी grow कर सकते हैं लेकिन अगर आपके यहां का temperature बीज से उपर का है तो आप partial sun में ही grow कीजिए अधिक सर्दी में आप full sunlight वाले स्थान पर रख दीजिए तो इस तरह से हमने बीज को मिट्टी से cover कर देना है इसके बाद दोस्तो भरपूर मातरा में आप पानी दीजिए और दोस्तो जिस तरह की मैंने मिट्टी बनाईए इस तरह की मिट्टी में भरपूर पानी आपनी जो हमेशा देना है और बोरी हो या फिर किसी में भी आप लगाते हैं नीचे जो है कुछ छेद जरूर कीजिए ताकि ओर वाट्रिंग होने पर जो है एक्स्ट्र पानी डैन आउट हो सके दोस्तो आप अभी देख सकते हैं हमने जो मेथी का बीज डाला था वह उगना शुरू हो गया है बट ये जो है साथ में दिन का अपडेट है दोस्तो अभी आप देख सकते हैं मेथी जो काफी बड़ी हो गई है दोस्तो मैंने जिस जगा पर अपनी सबोरी को रखा है वहाँ पर ज़्यादा समय धूप नहीं रहती है कुछ ही समय धूप आती है क्योंकि दोस्तो सर्दी का मौसम चल रहा है और मेरे घर पे जो जामुन का पेड़ खड़ा है उसकी वज़े से धूप काफी कम आती है मौनिंग टाइम के लगबग एक डेड़ घंटे की ही दूप जो है मिल पाती है जिसकी वज़े से कहीं प्लांट की ग्रोथ काफी जादा है कहीं बहुत कम है तो दोस्तो यह है फाइनल अपडेट अभी हम मेथी को हारवेस्ट करेंगे सर्दी बहुत जादा है जिसकी है देर ना करते हुए मेथी जो है जल्दी से हरवेस्ट और एक बात मैं कहना चाहूँँ आप लोगों के मन में सवार रहता है कि हम एक बार मेथी को काटने के बात क्या उसमें से फिर से मेथी आएगी के नहीं तो दोस्तो सेकंड टाइम मेथी आती तो है लेकिन बहुत कम म पूछिएगा जिने अल्दे को रिप्लाइद देने कोशिश करूंगा थैंक्स पूर वाचेंग हैपी गाटने